नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आप सभी का अपने चैनल Swats Passion पे वेलकम कर रही हूँ और आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट करिए। आप सभी जानते हैं कि आज जो टॉपिक है वो हम लोग पैरेटोस का social action theory पढ़ रहे हैं। पिछले वीडियोस में मैंने वेबर के social action थ्योरीज को आप लोगों को एक्सप्लेन किया था। इस बार आपको पैरेटो के social action theory को एक्सप्लेन मैं करने जा रही हूँ, क्योंकि एक्शन थ्योरी, अ, कंटिन्यूटी में आप समझ लेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि जब भी कहीं सिलेबस में पूछा जाता है वो वेबर का social action theory, पैरेटो का social action theory दोनों ही पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विल्फ्रेड पैरेटो का हमने circulation of elite theory, social change में सर्कुलेशन ऑफ एलीट थ्योरी, अ, को भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है Vilfredo Pareto का, तो उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। आज हम लोग पढ़ेंगे social action theory. Vilfredo Pareto has made immense contribution in the development of sociology as a discipline. देखिए, समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में स्थापित करने में और आगे, अ, उसको, अ, ग्रोथ करने में, उसका, अ, किस तरह से विकास हो सके, इसमें, अ, अन्य विचारकों के साथ, जिसमें, अ, फाउ-, जो फाउंडर हैं Auguste Comte, Spencer, Durkheim, Max Weber, इन लोगों ने तो बहुत कंट्रीब्यूशन दिया ही दिया है, पर पैरेटो ने भी अपना बहुत कंट्रीब्यूशन दिया है। बेसिकली इनकी जो कंट्री, इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो तीन चार फील्ड में देखा जाता है। नेचर ऑफ सोशियोलॉजिकल थ्योरीज, जो सोशियोलॉजिकल थ्योरीज बनी हैं, जो समाजशास्त्रीय सिद्धांत बने हैं, उनका नेचर कैसा होना चाहिए, इस पे पैरेटो ने काम किया है। सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी, देखिए सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर क्या हो, किन चीजों को हम समाजशास्त्र में पढ़े। जैसे कोई है वो कहता है कि social action को हमें सोशियोलॉजी में पढ़ना चाहिए, कोई कहता है सोशल बिहेवियर को ही अगर हम समझ ले तो वो सोशल, अ, वो सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर हुआ। डरखाइम जैसे जो ग्रेट थिंकर्स हैं वो सोशल फैक्ट को कहते हैं कि सोशल फैक्ट जो है वो सोशियोलॉजी का, अ, सब्जेक्ट नेचर होना चाहिए। तो इस तरह से अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से बात की है। तो इसमें भी बहुत ज्यादा पैरेटो का कंट्रीब्यूशन है कि, अ, क्या है, what, uh, will be the subject matter of sociology, इस पे भी उन्होंने बात की कि क्या होना चाहिए, क्या होगा। In his book Treatise on General Sociology in 1912, he incorporated his ideas on the nature of sociology. Nature of sociology मतलब समाजशास्त्र का स्वरूप कैसा होना चाहिए, इस पे इन्होंने अपनी किताब ट्रीटीज ऑन जनरल सोशियोलॉजी जो कि 1912 में पब्लिश होके आती है, उस पे काफी विस्तार से बात की है। Pareto choose the mechanical analogy rather than the organic analogy to describe the model of society. ये याद रखिएगा कि पैरेटो पैरेटो ने समाजशास्त्र के मॉडल को एक्सप्लेन करने के लिए ऑर्गेनिक एनालॉजी को आधार बना है, बनाया है। आप आगे चल करके समझेंगे। इसी को मैंने यहाँ हिंदी में भी लिखा है, तो वो ताकि हिंदी मीडियम वालों को नोट्स मिल जाए। हर को मैं हिंदी में नहीं लिखती हूँ क्योंकि मैं एक्सप्लेन ही हिंदी में करती हूँ। आगे चल के देखते हैं कि इन्होंने सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी में क्या बातें की हैं। Different sociologist have emphasized on different kinds of subject matter of sociology. मैंने पहले ही बताया, अब भी एक्सप्लेन किया कि आखिर समाजशास्त्र का सब्जेक्ट मैटर क्या होना चाहिए, विषय वस्तु क्या होनी चाहिए, समाजशास्त्र में हम किन चीजों को पढ़े और पढ़ाए। इस पे अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से स्ट्रेस डाला है। लाइक डरखाइम ने सोशल फैक्ट की बात की है, मैक्स वेबर ने एक्शंस की बात की है, और एक्शन कैसा होना चाहिए, मीनिंगफुल एक्शन। आप पिछले वीडियो को देखिए, social action की जो मैक्स वेबर की थ्योरी है, जब आप उसको देखेंगे तो आप वेबर के social action को समझ जाएंगे। उन्होंने कहा कि किसी भी एक्शन को हम स्टडी नहीं करेंगे सोशियोलॉजी में, हम मीनिंगफुल एक्शन को करेंगे। वो वैसी क्रिया जिसका कोई ना कोई अर्थ निकलता हो, हम उसका ही समाजशास्त्र में, उसके ही समाजशास्त्र में हम विश्लेषण करेंगे। और पैरेटो, जिनको हम पढ़ रहे हैं इस वीडियो में, पैरेटो ने कहा है कि देखिए भाई दो तरह के एक्शन होते हैं, मतलब जब भी कोई व्यक्ति समाज में क्रिया करता है, एक्शन करता है, तो दो तरह के एक्शन होते हैं। एक होता है लॉजिकल एक्शंस और एक होता है Non logical social actions. ठीक है, एक होता है लॉजिकल सोशल एक्शंस और एक होता है non logical social actions. Basically Pareto ने दोनों को ही एक्सप्लेन किया है, पर पैरेटो ने कहा है कि सोशियोलॉजी का जो मेन सब्जेक्ट मैटर है वो है Non logical social action की स्टडी करना। प्लीज अच्छे से समझिए कि पैरेटो ने Non logical social action की बात की है। अब ये लॉजिकल एक्शन और Non logical social action क्या है, जब हम ये समझेंगे तभी तो आगे समझेंगे ना। तो बेसिकली पैरेटो ने जब अपनी किताब में चर्चा की तो उन्होंने तीन तरह के social action बताए। अभी आप कहेंगे कि मैडम आपने तो अभी दो तरह के social action को बोले। नहीं भाई, वो तो सोशियोलॉजी में स्टडी करने के लिए दो तरह के एक्शन की बात की है। एज टोटल, मतलब होल टोटल में पैरेटो ने तीन तरह के social action की बात की है। इंस्टिंक्टिव एक्शंस, ये आपको बहुत कम किताबों में मिलेगा, बट वो इंस्टिंक्टिव social action की बात करते हैं। एक होता है रेशनल एक्शन और लॉजिकल एक्शन, जिसको मैंने अभी बताया, और दूसरा Non logical social action. ठीक है, यही रेशनल एक्शन और Non logical social action, ये इन दोनों की ही हम, अ, सोशियोलॉजी में इन्हीं दोनों की स्टडी करते हैं, because both are related to social investigations, but instinctive actions जो है वो social action से रिलेटेड नहीं है। तो इंस्टिंक्टिव social action को तो यहीं पर हम क्रॉस करके आगे बढ़ जाएंगे। मतलब पैरेटो के जब भी social action की हम बात करेंगे, उनकी थ्योरी को डिस्कस करेंगे, आप जब अगर लिखेंगे कि तीन तरह के social action की बात कही तो एग्जामिनर जो रहेगा वो बहुत प्रभावित होगा कि वाह, अब मैक्सिमम स्टूडेंट्स को तो, अ, Logical action और Non logical action पता है, बट ये बच्चा और बारीकी से जान रहा है कि इंस्टिंक्टिव सोशल इंस्टिंक्टिव एक्शंस भी होते हैं, सोशल नहीं, इंस्टिंक्टिव एक्शंस भी होते हैं। बट फिर आपको आगे चल करके एक्सप्लेन करना होगा कि, अ, पैरेटो ने सोशल इन्वेस्टिगेशंस के लिए इन दो तरह के एक्शन की बात कही है, रैशनल या जिसको हम Logical social action कर, कहते हैं, तार्किक क्रिया, और Non logical social action जिसको हम अतार्किक क्रिया कहते हैं। इस पहले वाले को, इंस्टिंक्टिव social action को पैरेटो ने कहीं भी समाजशास्त्र में स्थान नहीं दिया है, तो ये हम यहीं से ही छोड़ करके आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब हमको एक एक करके दोनों एक्शंस के बारे में समझना होगा, exactly what is logical actions and non logical actions. ठीक है, बहुत अच्छे से समझिएगा क्योंकि पैरेटो की जब भी social action की थ्योरी आएगी आपको यही लिखना है। एंड, uh, पैरेटोस के social action की theory it is easiest theory अगर आप समझ गए तो, uh, comparatively to Max Weber it is easy theory. Okay, अब हम लोग कह-, कहते हैं तार्किक क्रिया क्या है, Logical action. ऐसे नाम से लग रहा है ना कि Logical action है, मतलब it is quite important than non logical action. मतलब हमें सोशियोलॉजी में समझना है तो हमें लॉजिकल एक्शंस को तो पहले समझना होगा क्योंकि वो तार्किक क्रिया है। नहीं भाई, अगर हमें सोशियोलॉजी में, अ, हमें समाज को समझना है ना तो हम Non logical social action को पहले समझेंगे। अब मैं इस नोट्स के रेदर आपको एक्सप्लेन करती हूँ चीजों को। देखिए, Logical social actions को समझने से पहले दो चीजें हम समझते हैं, एक होता है सब्जेक्टिविटी और एक होता है ऑब्जेक्टिविटी। ठीक है, आप बहुत दिन से सुनते आ रहे हैं, मैंने भी कई लेक्चर में बताया कि एक व्यक्तिनिष्ठ और एक वस्तुनिष्ठ। ठीक है, ऑब्जेक्टिविटी क्या है? ऑब्जेक्टिविटी मतलब जो चीज जैसी दिख रही है ठीक उसी प्रकार उसका विश्लेषण कर देना, उसका डिस्क्रिप्शन कर देना, that is objectivity. ठीक है, सब्जेक्टिविटी क्या है कि जब आप अपने अकॉर्डिंग किसी चीज को एनालिसिस कर रहे हैं तो वो आपका सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू होगा। ठीक है, सब्जेक्टिविटी होगा। क्लियर है? पहले ऑब्जेक्टिविटी और सब्जेक्टिविटी आपने अच्छे से समझा।
अब हम लोग एक्सप्लेन करेंगे लॉजिकल Social Action और Non logical Social Action, ठीक है। अब ये देखते हैं कि logical social actions are the actions which are logically linked to the end. देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है आपका, मीन्स, ठीक है, और एक होता है गोल। लाइक कि अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका गोल है कि how to crack UPSC examination, यही तो आपका गोल है, दैट इज गोल में मींस एंड, ठीक है, यही एंड, यही तो है। और इस एंड को पाने के लिए आपने साधन भी इस्तेमाल किया, मींस भी। साधन क्या इस्तेमाल किया कि आपने बहुत सारे ऑनलाइन कोचिंग, अ, को, अ, मतलब आप सब्सक्राइब किए पेमेंट करके, आप बहुत सारे मैगजीन्स खरीद के ले आए, आप बहुत सारी सोशियोलॉजी की किताबें खरीद के ले आए, आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की, आप दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह घंटे आप अपने स्टडीज में दे रहे हैं, आप हायर एजुकेशन को रोक चुके हैं। These all are the means. मतलब अगर इस गोल को पाना है तो आप अलग-अलग मीन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। लॉजिकल एक्शन क्या होता है? जब ये मीन्स और ये गोल्स आपस में कनेक्टेड हो, मतलब अपने गोल को पाने के लिए आपको पता है कि किस मीन्स का आ, आ, सहारा लेना पड़ेगा, ठीक है, दैट इज लॉजिकल एक्शन। अब Non logical Social Action क्या होता है? जब इसी मीन्स और गोल्स में आपस में कनेक्टिविटी नहीं हो। आगे मैं और एक्सप्लेन करती हूँ। It means that logical actions mean that an actor uses means that are appropriate to ends which logically link the means with the end. मतलब कि जो एक्टर है, जो समाज में एक्शन करने वाला व्यक्ति, उसको हम एक्टर कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति अपने एंड को पाना चाह रहा है, अपने गोल्स को पाना चाह रहा है, तो वो अप्रोप्रिएट मीन्स का इस्तेमाल करेगा। भाई अगर आप यूपीएससी क्रैक करने जा रहे हैं और आप जो मीन्स है, प्रिस्क्राइब्ड मीन्स है, आप उसी को फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप दस-दस घंटे नेटफ्लिक्स पे, अ, खूब सारे वेब सीरीज देख रहे हैं, आप ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं, आप खूब, खूब सारे रिलेटिव्स के यहाँ प्रोग्राम, अ, ले, मजे ले रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं लाइफ को, और दूसरी तरफ रोना रो रहे हैं कि, अ, या आप बहुत प्राउडली कह रहे हैं कि I am UPSC aspirants. How it is possible? ये हो सकता है? नहीं। अपने गोल को पाने के लिए आपको अप्रोप्रिएट मीन्स को फॉलो करना होगा। मतलब क्या हुआ कि गोल्स और मीन्स आर लॉजिकली कनेक्टेड, ये, ये लॉजिकल कनेक्शन है ना। अब गोल कुछ है और मीन्स कुछ है, आपस में कनेक्शन ही नहीं है। अगर आपको सोशियोलॉजी में भाई मुझे बहुत एक्सपर्ट बनना है, सोशियोलॉजी हायर एजुकेशन में लेना है, I want to become an professor और मुझे अपनी सोशियोलॉजी बहुत अच्छी करनी है, और आप सोशियोलॉजी नहीं पढ़ना है, तो कोई लॉजिकल कनेक्शन हुआ? नेवर ना, लॉजिकल कनेक्शन नहीं हुआ। तो this is not logical action. मेरे ख्याल से अब क्लियर है। तो अपने गोल्स को पाने के लिए जब आप अप्रोप्रिएट मीन्स का इस्तेमाल करते हैं तो ये मीन्स और ये गोल्स आपस में लॉजिकली कनेक्टेड है, and that action is called, उस दिशा में जब आप काम कर रहे हैं तो आपका वो एक्शन जो है वो लॉजिकल एक्शन होगा। Okay, in a logical actions the relationship of the action to the desired end और goal of the action must be established in the actor's mind by scientifically variable theory. कि जो scientifically proved हैं चीजें वैसी ही हमारी मीन्स हो, ठीक है, वही हमारी मीन्स हो, तभी हम उस गोल तक पहुंचेंगे। ये लॉजिकल एक्शन है। हाँ, आगे मैंने वही, ये जो हिंदी में लिखा है वो मैंने ऑब्जेक्टिविटी और सब्जेक्टिविटी को ही एक्सप्लेन किया है कि लॉजिकल एक्शन में जो है हमारे ऑब्जेक्टिविटी होती है, मतलब कि जो चीज प्रिस्क्राइब्ड है हम उसी के अनुसार काम कर रहे हैं, वो ऑब्जेक्टिविटी है। और सब्जेक्टिविटी क्या है कि जो चीज प्रिस्क्राइब्ड है हम उसकी तरह ना होकर के हम अपने चीजों को लाए, वो है सब्जेक्टिविटी। ठीक है, ये पूरा हिंदी में मैंने लिखा है। कहिए तो अब कहिए क्या है, ऑनलाइन क्लास तो है नहीं, मैं इसको एक्सप्लेन कैसे करूं। आगे चल करके आप फिर एक बार मैं पढ़ ही देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। तर्कसंगत क्रियाएं मतलब लॉजिकल एक्शन क्या है, इनका आधार वस्तुनिष्ठ होता है, वही जो मैंने एक्सप्लेन किया, ऑब्जेक्टिव होता है, अर्थात कोई भी सामाजिक घटना वास्तव में जैसी है उसे ठीक उसी प्रकार उसी रूप में देखना वस्तुनिष्ठ कहा जाता है। और इसी आधार पर तर्कसंगत क्रियाओं को पैरेटो ने पृथक किया है, मतलब कि कौन सी लॉजिकल एक्शन है, कौन से Non logical action है। जो एक्शन ऑब्जेक्टिविटी पे है बेस्ड, मतलब जो चीज जैसी है वैसी हम देख रहे हैं, वो लॉजिकल एक्शन हो गया। और यही अतर्कसंगत क्रियाएं नॉन लॉजिकल एक्शन को मैंने लिखा है कि इसमें हम सब्जेक्टिविटी को ध्यान देते हैं। ये यहाँ पर हम सब्जेक्टिविटी पे फोकस करते हैं कि कोई भी सामाजिक घटना जिस रूप में दूसरों के दिमाग में अंकित है उसे व्यक्तिनिष्ठ की संज्ञा प्रदान करते हुए पैरेटो ने इसे अतर्कसंगत क्रिया कहा है। ठीक है, आगे आगे मैं इस, ये हिंदी में मैंने एक्सप्लेन कर दिया, आगे मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ। और यही ऑब्जेक्टिविटी क्या है और सब्जेक्टिविटी क्या है इसको मैंने एक्सप्लेन किया है। आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया वही चीज है ये।
अब Non logical social action, अभी मैंने थोड़ा बहुत समझा दिया कि Non logical social actions क्या है। ऐसे एक्शन जिसमें मींस और गोल्स में कोई भी लॉजिकल इंटरलिंकिंग ना हो, logically they are not linked with each other, that action is called non logical action. कई एग्जाम्पल मैंने दिया है कि अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं और आप पढ़ ही नहीं रहे हैं और आप कुछ कुछ और कर रहे हैं तो ये Non logical action है। In contrast to logical action, non-logical actions are those actions that have an objective but the means and relationship cannot be ascertained scientifically. मतलब जहां logical action में means और goals एक दूसरे से scientifically जुड़े हुए थे, वहीं Non logical actions में means और goals एक दूसरे से scientifically नहीं जुड़े हुए हैं। All the actions not falling under the category of logical action but will fall under the non-logical action. यही कहा जा रहा है कि समाजशास्त्र में सारे एक्शंस Logical action नहीं है, मैक्सिमम तो Non logical social action है। यही पैरेटो कहते हैं कि जब हम अगर Non logical social action को समझ लिए तब तो हम समाज को समझ लिए। देखिए कैसे, एक मैं समझा रही हूं आपको कि मान लीजिए कि कोई भी गोल है हमारा, कोई भी लक्ष्य है, उसके लिए प्रिस्क्राइब्ड मीन्स दिए हैं, साधन दिए हैं, हम अलग-अलग तरीकों से जो प्रिस्क्राइब्ड तरीके हैं उसके थ्रू हम गोल्स पा, पा जा रहे हैं। ठीक है, ये तो सिंपल चीजें हैं कि जो गोल है और जो मीन्स है they are logically interconnected, but कई सारे ऐस, ऐसे एक्शंस हो जा रहे हैं कि आपस में कनेक्शन ही नहीं है। ठीक है, अब जैसे रीसेंट एग्जाम्पल आप देखिए, बहुत रीसेंट एग्जाम्पल जो दिल्ली का केस हुआ है आफ्ताब और श्रद्धा वाला, उसमें देखिए कि अभी तक ये Non logical actions है। मतलब कि अगर दोनों एक दूसरे को हेट करने लगे थे तो वो म्यूचुअली एक दूसरे से सेपरेट हो सकते थे, दोनों ही क्वालिफाइड थे, दोनों ही एम्पावर्ड थे, दोनों एक दूसरे से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से एक दूसरे से सेपरेट हो जाते बातचीत करके। आखिर क्या ऐसी चीजें हुई जिससे इतना बड़ा इंसिडेंट, इतना बड़ा कांड हो गया जो कि पूरे देश को झकझोर के रखा हुआ है इस समय। ये है हमारा Non logical actions. इसी को हमें समझने की जरूरत है। अगर हम ये चीजें समझ गए ना तो हम सोशियोलॉजी समझ लेंगे। तो पैरेटो ने कहा है कि सोशियोलॉजी की विषय वस्तु तो हमें इस Non logical social action को जब समझना है कि हर जो एक्शन सब्जेक्टिवली हो रहा है, मतलब depends on that individual, depends on that actor, कि कोई व्यक्ति क्रिया कर रहा है तो वो किस माइंड से कर रहा है, एंड कुछ और है, मीन्स कुछ और है, दोनों में कोई कनेक्शन नहीं है, फिर भी एक्शन हो रहा है, that is non logical social action. और इसी को समझना तो सोशियोलॉजिस्ट के सबसे बड़े चैलेंज है। ठीक है, ये चीज आपको समझना होगा।
The course of steps involved in achieving the end result of Non logical action is not explained rationally. ठीक है, इसको हम रेशनली एक्सप्लेन नहीं कर सकते, नहीं कर पाएंगे, तार्किक रूप से हम एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। Pareto's distinguish them from illogical action that do not have any end. अब तीसरा एक और एक्शन की बात पेरेटो की है, एक इंस्टिंक्ट को छोड़ करके, जो रेशनल और मतलब लॉजिकल और Non logical को छोड़ करके एक इलॉजिकल एक्शन भी होता है, ध्यान रखिएगा, इलॉजिकल, सॉरी ये इलॉजिकल एक्शन। इलॉजिकल एक्शन में तो जो हमारा एंड है, जिसको हम गोल कह रहे हैं, वही क्लियर नहीं है। ठीक है, तो ऐसे भी एक्शन को हमें समाज में समझने की जरूरत नहीं है। Non-logical action is therefore an actions where the logical link between the means and the end is not yet established. मतलब कि एक गोल है और एक मीन्स है, इन दोनों में कोई रिलेशन ही हम नहीं समझ पा रहे। जैसे लॉजिकल में हमने रिलेशन समझा, बट यहाँ पर हम रिलेशन नहीं समझ पा रहे हैं। It means that the motives behind a non-logical action may not be clearly related to the end result of the actions. ठीक है, कि जो भी मीन्स है वो अलग है और जो गोल है वो अलग है, तो ऐसे एक्शंस को Non logical social action कहा जाएगा। ठीक है, अब आगे पैरेटो क्या कहते हैं कि similar actions may have different kind of explanation for different actors. अब जो Non logical social action होते हैं वो पर्सन टू पर्सन डिफाइन होंगे, क्योंकि हर व्यक्ति का कल्चर अलग है, उसका सोशलाइजेशन अलग है, उसके घर के अपने वैल्यूज और इथिक्स अलग हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम एक फॉर्मूला बनाएं और सब पे, इसीलिए ना कहा जाता है कि साइंस में स्टडी करना is far easy comparatively to the social science. Social science वालों को ताव रखना चाहिए कि यस, जो हम काम करें, we are doing the most challenging job. हम किससे, हम सोसाइटी को समझ रहे हैं, सोसाइटी किससे बना है, इंडिविजुअल से बना है, और हर इंडिविजुअल का ब्रेन अलग है। ब्रेन कैसे अलग हो गया? क्योंकि उसके सोशलाइजेशन अलग है, उसके कल्चर अलग है, उसके वैल्यूज हर घर के अलग हैं, उसकी अपब्रिंगिंग अलग तरीके से हुई है। तो ऐसे में हमें हर व्यक्ति के एक्शन को समझना पड़ेगा। Therefore the theories regarding the means and relationship can not be uniform in each occurrence of the action. The scientific uniformity of the means and relationship cannot be confirmed and it cannot be predicted on the basis of above theory. ठीक है, समझ में आया? Most of our actions are therefore classified by Pareto as non-logical action. I am repeating it continuously कि Pareto ने कहा है कि ज्यादातर हमारे एक्शन तो Non logical action होते हैं। हम सोचते कुछ है, कुछ है, करते कुछ है, The cause of the actions can only be explained through the investigation of each individual's case and then comparing them with the other individual. ऐसे में काम कैसे चलेगा कि हर इंडिविजुअल का केस हमें अलग लेना होगा और फिर अलग इंडिविजुअल से कंपेयर करना होगा। जैसे आफ्ताब श्रद्धा वाला जो केस है, इससे पहले मुझे एग्जैक्ट वो नाम नहीं याद आ रहा है, जिसमें एक पति ने अपनी पत्नी की हत्या की थी और सेम तरह से की थी, काटा था और उसको डीप फ्रीजर में रखा था। तो माना जा रहा है कि आफ्ताब ने भी ये सारी स्टडी करके पहले और तब ऐसा घिनौना कांड किया है। तो हमें इंडि-, हर इंडिविजुअल को समझना होगा, क्योंकि यहाँ भी जो गोल है और जो मीन्स है इसमें कोई भी रैशनल, रैशनैलिटी नहीं दिख रही है। तो ऐसे एक्शन को हम Non logical social action कहेंगे। मेरे ख्याल से आपको अच्छे से अच्छे से समझ में आ गया होगा कि रैशनल, अ, या लॉजिकल social action क्या है और Non logical social action क्या है, जिसमें Non logical social action को का ही, अ, वही जो है वो सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर है। ये सब फिलहाल मैंने रेफरेंसेस यूज़ किए हैं, इसके अलावा भी कुछ रेफरेंसेस यूज़ किए हैं जिसको मैंने मेंशन, अ, मतलब नहीं कर पाई हूँ, भूल गई हूँ। तो न, ये, आ, आपका ये पूरा टॉपिक था। होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मैं जल्दी ही मिलूंगी। Till then bye bye, take care.